अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह रतालू से चटपटे से स्नैक्स बनाना सीखेंगे। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पर हमने ये रतालू लिए हैं। देखिए, इन रतालुओं को पहले अच्छी तरह से धो लीजिए और धोने के बाद अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए और अब हम इसे कट करेंगे। देखिए, सामने का थोड़ा सा हिस्सा कट कीजिए, उसके बाद इसके मोटे-मोटे चिप्स कट कर लीजिए। बस आधे इंच जितने चिप्स इसके कट कर लीजिए, आधे इंच से थोड़े से कम मोटाई के हमने चिप्स कट कर लिए हैं। देखिए, बस कुछ इस तरह से हमने चिप्स कट किए हैं। अब एक नॉन स्टिक पैन को गैस पर रखिए, गैस ऑन कीजिए, फिर उसके बाद ये चिप्स डाल दीजिए और इसमें आधा कप पानी डाल दीजिए। आधा कप पानी डाल दिया और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून घी। ठीक है, घी हमने ऐड किया। घी डालने से ये चिपकेंगे नहीं और पानी की वजह से ये अच्छी तरह से गल जाएंगे। और एक टेबलस्पून हम इसमें गुड़ का चूरा डाल रहे हैं, यानी पिसा हुआ गुड़ डाल रहे हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। गुड़ की वजह से इसमें मिठास आएगी और ये पानी की वजह से गलेंगे और घी की वजह से इसमें टेस्ट भी आएगा और चिपकेंगे भी नहीं। अब दो से तीन मिनट आप इसे हाई फ्लेम पर पकाइए और फिर ढक्कन ढक कर धीमी आंच पर इसे 10 से 15 मिनट इसे पका लीजिए। 10 से 15 मिनट बाद इसका ढक्कन खोलिए और इसे पलटा लीजिए। ठीक है, पलटा कर इसे आप फिर से धीमी आंच पर इसे पकाइए जब तक कि पानी सूख नहीं जाता। ठीक है, पानी सूखने तक हमें इसे पकाना है। देखिए, पानी अब सूख गया है, देखा आपने, और इसका कलर भी चेंज हो गया है, ये अच्छी तरह से गल गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें से कुछ रतालू के जो चिप्स हैं वो बाहर निकालेंगे और कुछ और इसे हम बिल्कुल बराबर करेंगे, यानी ये पैन में जितने आ सकते हैं उतने ही हमने इसमें चिप्स रखने हैं। अब देखिए, हमें हमें ये थोड़े से कैरमलाइज़ करने हैं, तो मैंने कुछ चिप्स बाहर निकाल लिए और कुछ को इस तरह से बराबर रख दिया ताकि ये नीचे से कैरमलाइज़ हो जाएंगे, क्योंकि इसमें भी रतालू में भी शुगर होती है और साथ ही हमने इसमें गुड़ और घी डाला है, तो उसकी वजह से इसका जो नीचे का हिस्सा है, यानी उसका जो सरफेस है वो कैरमलाइज़ हो जाएगा। ठीक है, और थोड़ा सा क्रिस्पी भी हो जाएगा। आप इसे दोनों तरफ से ढक्कन ढक कर एक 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 करके सेक लें, यानी एक बार एक साइड से सेकें, दूसरी बार दूसरी साइड से सेक लें। ठीक है, एक साइड से होने के बाद आप पलटा लें, फिर ढक्कन ढाक दें और एक दो मिनट इसे पका लें तो ये अच्छी तरह से कैरामलाइज हो जाएँगे और बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगेंगे। देखा आपने? बस इस तरह का हमें चाहिए। अब हम इसे दोनों साइड से कर लेते हैं। देखिए हमने इसे दोनों साइड से कर लिया है। कितना प्यारा सा कलर आया है, देखा आपने? और ये थोड़े से क्रिस्पी भी हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। बस हमें इसी तरह के ये रतालू के चिप्स चाहिए। देखा आपने, बहुत मज़ेदार लगते हैं। आप इसे ज़रूर बना कर देखिए। देखिए, अब हम आपको दूसरा तरीका बताते हैं। रतालू को आप बीच में से इस तरह से कट कर लीजिए। कट करने के बाद हम एक पैन में एक से डेढ़ टेबल स्पून यानी one and half table spoon तेल डालेंगे। तेल गरम करेंगे और उसमें हम इस तरह से रतालू रख देंगे। रतालू आप जमा दीजिए, फिर उसके बाद इसमें आधा कप पानी डालिए। पानी ज़्यादा ना डालें, वरना रतालू फीके हो जाते हैं। आधा कप पानी डाल दिया हमने और ढक्कन ढक कर हम इसे धीमी आंच पर गलने के लिए रख देंगे। एक पंद्रह से बीस मिनट बाद ये अच्छी तरह से गल जाएंगे। देखिए, आप इसे चेक कीजिए, अंदर तक फोक डालिए, बहुत अच्छी अच्छी तरह से अगर गल जाते हैं तो अंदर तक फोक जाता है। देखिए, ये अच्छी तरह से गल गए हैं। बस हमें इसे एक ही साइड से इस तरह गलाना है और गलाने के बाद हम क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। जब ये गल जाएंगे तब हम इसे निकाल लेंगे। और फिर आप इसमें एक कट मार दीजिए। सभी रतालू में आपने इस तरह से एक कट मार लेना है और कट मारकर हम इसे निकाल लेंगे। या फिर आप इसे प्लेट में रखकर ही कट मारें बीच में से, या फिर आप पैन में रखकर मारें, किसी भी तरह चलेगा। देखिए, इस तरह से कट को थोड़ा सा खोल लीजिए। रतालू बहुत अच्छी तरह से गल गए हैं। अब हम इसमें नींबू का रस डालेंगे। देखिए, हमने इसमें नींबू का रस डाला। फिर बिल्कुल थोड़ा सा चुटकी भर नमक डालिए, ज़्यादा नमक ना डालिए। चुटकी भर हमने इसमें नमक डाल दिया। नमक डालने के बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर छिड़क देंगे और लाल मिर्च पाउडर अच्छी तरह से इस पर छिड़किए और उसके बाद हम छिड़केंगे Chat Masala. Chat Masala डाल दीजिए। Chat Masala अच्छे से डालिए, बहुत मज़ेदार लगते हैं ये। अब आप इसे खाइए, नींबू का रस, Chat Masala, लाल मिर्च इतना ज़्यादा मज़ेदार लगता है कि आप इसे खाते ही रह जाएंगे।
आपका पेट भर जाएगा लेकिन दिल नहीं भरेगा। ये एक सुपर फ़ूड है, आप इसे इस तरह से ज़रूर खाएँ, बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। और इस मौसम में रतालू मंगाइए और इसे इन दोनों तरीके से बनाकर खाइए। देखिए ये चिप्स भी कितने अच्छे लग रहे हैं। देखिए ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। और ये जो हमने रतालू बनाए हैं वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। ये मेरी फैमिली फेवरेट रतालू हैं जो मैंने आपको बताए थे। आई होप कि आपको भी ये पसंद आए होंगे। इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.